इस वीडियो में हम किनी भी real numbers के decimal expansion अगर दिया गया हो तो वो number number line पे exactly कहां लाई करता है उसे represent करने की कोशिश करेंगे let's say मेरे पास एक number है 2.325 अब ये number number line पे कहां लाई करेगा अगर हम इस number को देखें तो हम कह सकते हैं ये number definitely 2 से बड़ा है लेकिन 3 से छोटा है जिसका मतलब है ये definitely 2 और 3 के बीच में लाई करेगा बट ये exactly कहां लाई करेगा इसके लिए मैं इस 2 और 3 के बीच के area को magnify करूं होगी अब मुझे पता है 2 और 3 के बीच में 1 unit का distance है अगर इस distance को मैंने 10 equal parts में divide कर दिया तो हर एक part जो है 1 tenth होगा that is point 1 unit का होगा तो इससे मैं जो है देख सकती हूँ कि हर एक point हो गया है मेरा 2.1, 2.2, 2.3 and so on अब मेरा number है 2.325 that is यह number definitely 2.3 से बढ़ा होगा लेकिन 2.4 से छोटा होगा that means अब मुझे 2.3 और 2.4 के बीच के area को magnify करना है अगर मैंने इस area को magnify किया तो अब मुझे पता है कि 2.3 और 2.4 के बीच में point 1 unit का distance है अगर इसे भी मैं 10 equal parts में divide कर दूँ तो हर एक part जो है 100 या फिर point 0.1 unit का हो जाएगा तो अब मेरे number होंगे 2.31, 2.32, 2.33 and so on क्योंकि हमारा number 2.325 है तो यह definitely 2.32 से बड़ा होगा लेकिन 2.33 से छोटा होगा जिसका मतलब अगेन हम 2.32 और 2.33 के बीच के area को जो है magnify करेंगे और इसे भी हम 10 equal parts में divide करेंगे अब हर एक part जो है 1000 हो जाएगा या फिर point 001 का हो जाएगा तो अब हम देख सकते हैं number line पे कि हर point हो गया है 2.321, 2.322, 2.33 and so on तो हमारा required number है 2.325 जो कि अब हम number line पर देख सकते हैं कि exactly कहा लाई करेगा झाल पर देख सकते हैं